कल कार्तिक पूर्णिमा है तो ये मैं कुछ पूजा का सामान लेके आई हूँ। ये तो अगरबत्ती है, ये नारियल है और ये तो मेन है। इससे ना दिया लगा के इसके ऊपर फूल वगैरह सब रख के पानी में फ्लोट करेंगे। और ये कुछ फ्रूट्स भी, नारियल और ये कुछ फ्रूट्स और ये फूल मैरीगोल्ड का, गेंदे का फूल। और ये काऊ घी दिया, ये पूरा रेडीमेड मिलता है। ये ऐसे पैकेट में मिलता है, रेडीमेड पूरा है। दिया लगाते हैं ना तो उसमें रख के इसको लाइट अप करते हैं। तो इजी हो जाएगा ना। ये वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ है, काऊ घी बोल के इसमें था। Seven minute burning time, thirty pieces का one twenty nine rupees.
Kartik Purnima में एक्चुअली सूर्य भगवान को जल अर्पण करते हैं और तुलसी माँ को पूजा करते हैं। तो मैंने ऐसे साबूदाना का खिचड़ी ब्रेकफास्ट में बना लिया था। और यहाँ पे जो पानी है, इसमें थोड़ा सा काला तिल और हल्दी मैं ऐड कर रही हूँ, ऐसे पूजा होगा। वृंदावती माँ को पूजा करते हैं तो वहीं पर ही पूजा करना होता है। तो वहाँ पे मैं लेके आ गई, वहाँ पे भी मैंने रंगोली डाल दिया था। और ये जो प्रोसेस है ना, इसको जो फ्लोट करेंगे बनाना जो ट्रंक है उसमें फ्लोट करना है पानी में, नदी में या तालाब में ऐसे करते हैं। मेनली नदी में करना होता है, पर यहाँ पे मैं टब में ही कर रही हूँ घर पे।
शंख, चक्र, गदा, पद्म और ये जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा। श्रीमन्नारायण हरे हरे, श्रीमन्नारायण हरे हरे। इस पे भी मैंने एक एक सुपारी रख दी है। ये ख़राब हो गया है, मैंने बाद में देखा। इसमें भी चंदन और सिंदूर लगा के ये करते हैं।
हम लोग घर पे जो प्रोसेस करेंगे और नेचुरली जैसे होता है बाय डिफ़ॉल्ट, तो वैसे तो नहीं हो पाएगा, पर मैंने एक अटेम्प्ट लिया है। आ, उतना तो सेटिस्फैक्ट्री नहीं रहा, पर ऐसे ही कुछ रिचुअल और पूजा को फॉलो कर लिया है। पता नहीं कब उस वैसे टाइम और वैसे जो एक्चुअली में होता है वैसा नसीब होगा पता नहीं, पर ऐसे मैंने एडजस्ट कर लिया है कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करके कुछ चीज़ें जो कि होता है ज़रूरी वो सब वैसे बस कर लिया है प्रोसेस को फॉलो पर उतना मुझे सेटिस्फाई नहीं लगा। पर जैसे भी हो ये तो हमारे यहाँ है, मेरे मम्मी के यहाँ तो नहीं है पर हमारे ससुराल में तो है। बचपन में मैंने देखा है, हमारे घर पे नहीं था, हम लोग जहाँ पे रह रहे थे उसके वहाँ एक पास में नदी था, तो पूरे मतलब 4-5 बजे अर्ली मॉर्निंग सब उठ के ठंड में सब ये सब लेके मतलब नहा धो के पूरा नए कपड़े पहन के जाएंगे। ये जो फ्लोट करके बोइत फ्लोट करना बोलते हैं हमारे यहाँ। उड़िया में होता तो डिफरेंट लैंग्वेज होता, पर हिंदी में एग्जैक्ट ट्रांसलेशन तो नहीं हो पाएगा, पर अप्रॉक्सीमेटली वैसे बोलते हैं। और नदी में जाके वहाँ पे वो दिया सब जला के बहुत अच्छे से फ्लो मैंने किया नहीं कभी, पर मेरे जो नेबर में एक मेरी जो फ्रेंड और उनके भाई बहन सब रहते थे, वो आंटी और वो हम वो चार तीन बहनें और एक भाई और मैं, हम लोग जाएंगे, वो लोग फ्लोट करेंगे वो अपना काम, मैं बस देखूंगी। हमारे घर पे तो नहीं था, मैं वो नहीं किया करती थी, पर मैं देख के बस मुझे अच्छा लगता था, मज़ा आता था। तो ऐसे ही 4 बजे उठ के पूरा रेडी होके जाएंगे, पूरा शॉल वगैरह ओढ़ के नहाएंगे, फिर भी ठंड लगेगी नहाने के बाद, ठंडा ठंडा पानी, तो वो ओढ़ के फिर वो सब फूल, ये जो रंगोली, दिया, अगरबत्ती वो सब लेके पकड़ के जाएंगे। मतलब कुछ हाफ किलोमीटर ऐसे चलना पड़ेगा, मतलब अपने क्वार्टर से नदी तक जाने के लिए उतना डिस्टेंस रहेगा। तो वो सब जाके वहाँ पे सब लोग अ, सब लोग हैं, मतलब जो जो सेलिब्रेट करते हैं वो लोग सब रहेंगे, वो अपने अपनी जगह पर फैमिली का 3-4 ऐसे जो जितने मेंबर्स हैं उतने ऐसे दिया बाती लगा के वो फ्लोट करेंगे नदी में। कुछ ऐसे पुण्य मिलता है बोलते हैं ये सब करने से, क्योंकि कार्तिक मास में जो सेलिब्रेट करते हैं वो फिर भगवान जो अपने अनंत शयन से उठेंगे, ये देव उठनी एकादशी भी होती है ना इस महीने, तो ये बहुत ही होली मंथ माना जाता है हमारे हिंदू रिलीजन में, कार्तिक का महीना। तो वहाँ पे ये सब बोलते हैं कि जब कार्तिक महीना, कार्तिक पूर्णिमा के दिन ख़त्म होगा तो उस दिन आप अपने सब पुण्य जो इकट्ठे करेंगे और अपने सब जो पाप है उसको फ्लोट करके पानी में अ, मतलब बहा देंगे, ऐसा माना जाता है। तो ऐसे मुझे भी बहुत मज़ा आता था, तो कुछ कुछ सीखा किसी से, किसी से सुना, किसी से देखा, ऐसे करके हमने बचपन में इकट्ठे किए हैं। और ये मैं रंगोली से जगन्नाथ भगवान बनाने की कोशिश कर रही हूँ।
एक मंदिर के पास मैंने जगन्नाथ भगवान जी की रंगोली बनाई है और एक और एक जगह पर भी बनाई है। ऐसे डिफरेंट कलर्स ट्राई किया है मैंने। आप चाहे तो ऐसे बना के कर सकते हैं। वैसे तो फ़ोटो मूर्ति जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा जी की मिलती है, पर ऐसे एक हमारे यहाँ भी कई कई जगह पर जैसे भुवनेश्वर है और उसके आसपास जो टाउन है वहाँ पर लोग करते हैं, तो वहाँ से कुछ सुना, क्योंकि हम मेरे जो कुछ फ्रेंड्स थे कॉलेज के टाइम पे, वो हॉस्टल में रहा करते थे और उनसे भी कुछ सीखा, वो बातें करते करते भी कुछ सुना, तो ऐसे एनेक्डोट बन जाता है ना, आप कुछ बातें करते हो, कुछ सीखते हो, कुछ समझते हो, कुछ बताते हो, वो लोग कुछ सुनते हैं। ऐसे ही तो कम्युनिकेशन और एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन होता है। तो ऐसे करके बना सुना था, तो आज ट्राई किया, तो ऐसे टेढ़ा मेढ़ा तो नहीं बोल सकते, बट मैंने एक अटेम्प्ट दिया और मुझे बहुत सेटिस्फेक्शन लगा और नेक्स्ट टाइम मैं बहुत और अच्छे से करूँगी। वो जो रंगोली का जो फ्री फ्लो होता है ना, वो इस डिब्बों में फ्री फ्लो नहीं हो रहा था। एक तो ज़्यादा स्पीड हो जाता था, नहीं तो फ्लो ही नहीं होता था, अटक अटक के फ्लो होता था। तो इसका कुछ करना पड़ेगा। जैसे लोग फेविकॉल के डिब्बे में इसको रीयूज़ करके अच्छे से धो के सुखा के रंगोली में अ, करते हैं ना, ऐसे डालना, वैसे मैं ट्राई करूँगी। पर ये जो रेडीमेड वाला जो है उतना मुझे अच्छा नहीं लगा। एक पैकेट मिला था तो उसको मैं टेन या ट्वेल्व कलर्स में लेके आ गई थी, पर हाथ से और फेविकॉल के बॉटल से मैंने जहाँ पे भी देखा है वो बहुत अच्छा रिजल्ट देता है फ्लो होने में। डालने के लिए फ्लो भी होना चाहिए ना, तो वो मुझे प्रॉब्लम आ रहा था उससे, इसीलिए थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा भी हो गया। और पता नहीं एयर अटक गया था या ये जो कुछ दाने जैसे हैं ना रंगोली के, अगर स्मूथ होता और फाइन पाउडर होता तो आराम से फ्लो हो जाता। ये थोड़ा मिक्स्ड है मेरा जो, तो ये डिफरेंट डिफरेंट बनाया है मैंने।
कार्तिक पूर्णिमा के दिन ऐसे जगन्नाथ भगवान की ऐसे रंगोली बना के हमारे यहाँ उड़ीसा में पूजा करते हैं। जय जगन्नाथ स्वामी प्रभु नयन पथगामी भवतु मे।